ओड़नाइट गेस्ट वागत आप सभी काई को फाड़ वेपीस में अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि जो कुछ वेसी फ़र्शिप यहीं पर है आगे बड़े क्या आपको पता है जो उस्टेलिया में एक ऐसा पत्थर है जिसका ना कहीं नोट पर तो देखी वेगे लिकिन आपको पता है वो फोटो कब और कहा खीची थी अगर नहीं पता तुम्हें बता दू फोटो सन 1946 में राष्टपती बहुन से बाहर से ली गए थी और क्या आपको पता है जो मनुश्यों का एक ग्राम डियने जो होता है न वो गूग प्राइब कर सकते हो और दूसरी एक चीज क्या आपको पताई जो अभी अपनी स्क्रीन पर जो फोटो देख रहे हुँझे कमेंड करके बताई कि इस फोटो में आप क्या देख रहे मरलब कितने प्राणी है कितने जानवर है मुझे कमेंड करके जरूर बताना दोस्तों पास टीवी देखने का वल्ड के होता है उन लोगों के लिए एडवेटाइस बेकार है मडलब उनके वह लोग कभी एक कार खरी दी नहीं सकते इसलिए वह लोग अपनी एडवेटाइस्मेंट जो होती है वह टीवी पर नहीं करते बरकि ऑनलाइन करते है क्योंकि ओनलाइन चूते हैं तो हम इंसानगरोंने चू लेते हैं तो वी उसकी मोत हो जाती है जी हाँ और क्या आपको पता है कि राजस्थान के जैसलमन में एक एसा पत्थर पाया गया जीने आप अगर दूध में डालोगे तो चोड़ा गनते बाद वो दूध अपने याप दही बन जाएगा और क्या आपको पता है जो हाथी होते न वो एक ऐसाजिव है जो कभी भी छलांग नहीं लगा सकता जी हाथी कभी भी छलांग नहीं लगा सकता और जो चाइना में पाय जाने बाला जो समुद्री रन होता है ना वो इस प्रकार से दिखता है इन्हें आप इस तरहाँ से भी उठा सकते हो पूरी दुनिया में सभसे ज्यादा साकाहरी अमारे भारत में खाया जाता है और क्या आपको पता है कि यह कैसा कुट्था है जिसका नाम मने है वो आठ साल का है वो टमिल नाड का है वो हर रोज अपनी दूध देचने में अपनी मालिक की मदद करता है वो इस प्रकार की कुछ गाड़ी चला कर अपनी रोज 25 लिटर दूध बेचने में अपनी मालिक की मदद करता है फिल हर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक से रो कमेंट ज़रे उड़ करना